बढ़ाएं अपना कदम सक्सेस की ओर शिखर करियर इंस्टिटूट के साथ शिखर करियर इंस्टिटूट पूर्वी भारत में एक मात्र कोचिंग संस्थान जो exclusively है medical entrance exam के लिए केवल औरेंज जोन में कुछ construction activities कुछ सरकारी कामकाज के लिए लाव किया गया है विशेज परिष्थिती में कोई दुकाने खुलने का संबन्धित जिरा प्रसाशन मिणने ले सकता है बाकि कोई दुकान नहीं कोई shopping complex नहीं खुलेगा कोई mall नहीं खुलेगा कोई cinema hall नहीं खुलेगा कोई भी नाई की दुकान सैलून तंबा कुपान गुटकाश की दुकान कुछ भी नहीं खुलेगी सब बंद रहेंगे पहले ही की तरह इसलिए इस बात को अच्छी तरह समझना है मोटर सांक्र पर पास लेकर के से एक आदमी ही चल सकता है दो आदमी नहीं और पास लेकर के गाड़ी में भी बहुत जरूरी काम से कहीं जाना हो तो डाइबर कालावे से दो आदमीं को उसमें विख्याल रहे डाइबर के लावे सिर्फ दो रादमी अब छूट किसको है सभी प्रकार के मालवाहक बाहन चलेंगे सामगरी ढूने वाले बाहन चलेंगे और रक्षा सुरक्षा संबंधी आपात कालिन से वाएं चालू रहेंगी और आवश्यक से वाएं चालू करते हैं यहां जो विवस्था बन है उसके अंसार सहयोग करेंगे सीमा पयाएंगे उनके उनके खाने पीने की बहुत ही अच्छी विवस्था है सम्मान के साथ उनको उनके ब्लॉक में ले जाए जाएगा वहां करंटाइन सेंटर बना है वहां और रहेंगे खाएंगे थे पाद नहीं करेंजट्ट नहीं लोग भी बहुत कठिन परिखितियों में जान जोखिं में डाल करके काम कर रहें आपकी पूरी हम्दर्दी है लेकि हम आपको बचाने के लिए इस देश को बचाने का बहुत ही अनसासन का पालंक करना है और पुलीस पर हमले भी कहीं कहीं हो जाते हैं उनलों को कहना चाहता हूं प्रसासन पर और मेडिकल के करिशालियों पर कोई भी अगर हमला करता है बहुत ही जगन्य अपराद है उनके साथ सक्षरेकल वि tightening कारवाई सामपरदाइक, दंगा या फसाद की स्तिति पैदा करने वाले नफरत पहनाने वाले जो पोस्ट करेंगे सेकड़ों लोगों को हमनों जेल में दिया आप दिली में हो ममभी में हो आमदाबाद में हो देश के किसी कोने में हो लेकि इस तरह का पोस्ट अगर करते हैं मुकदमा होगा आपको आज नकल पकड़ा जाएगा गुंडारेश्ट में आपका नाम दर्ज ह दोगा चैरशिट करेंगे स्पीडिक्याइल कराइंगे सामप्रदाएं सद्वाव को किसी भी बिहार में बगडने नहीं दिया जाएगा यह भीरों की धर्ती है सांती की धर्ती है इस दर्ती की घर्म को बनाये रखने में हमारा सहयोग करें और भीहार की जंता को मैं प्रणाम करता हूं कि आपके सहयोग से ये लॉकडाउन सफल हुआ है आपके सहयोग से ही अभी तक बिहार बचा है बचाएं आगे वाला समय और खत्रे का है बहुत खत्रा खामने है अगर आप अगले 15-20 दिन तक बिहार को बचा लेंगे तो हम सब बच जाएंगे बिहार बच जाएगा ये देश बच जाएगा आप समय को पना